अस्सलाम वालेकुम। चलिए आज के इस वीडियो की शुरुआत करते हैं और समझते हैं आप लोगों के टेंथ क्लास के दरख़शा का बुक का जो चैप्टर नंबर सिक्स है, जिसका नाम है aalmi hiddat, इस चैप्टर के ऑल क्वेश्चन आंसर को। जितने भी क्वेश्चन आप लोगों के बुक में दिया गया है इस चैप्टर का, उन सभी क्वेश्चन आंसर को हम इस वीडियो में कंप्लीट करेंगे। और याद रखिएगा, aalmi hiddat को ही उर्दू में बोलते हैं tamaajate arji और aalmi hiddat को ही इंग्लिश में बोलते हैं global warming. आप इसको aalmi hiddat बोलिए या फिर global warming बोलिए या फिर आप इसको tamaajate arji बोलिए, बात एक ही है, ठीक है। और यहाँ तक कि मैं इस चैप्टर को ऑलरेडी पढ़ा चुकी हूँ, इसी चैनल के प्लेलिस्ट में है urdudrakhsha10 के नाम से वो प्लेलिस्ट सेव है। चैप्टर नंबर सिक्स आप लोग aalmi hiddat जाकर वहाँ से देख लीजिएगा। हर एक एक चीज़ मैं वहाँ पर बताई हूँ उस चैप्टर जब मैं पढ़ा रही थी कि aalmi hiddat किसे कहते हैं, global warming क्या है, हर एक एक पॉइंट को मैं वहाँ पर समझाई हूँ, ठीक है। या फिर आप लोग सर्च भी करेंगे ना aalmi hiddat बाई मुस्कान मैम, तो आप लोगों का आ जाएगा वो चैप्टर, इसको समझ लीजिएगा कि aalmi hiddat किसे कहते हैं, ठीक है। अब इस वीडियो में सिर्फ क्वेश्चन आंसर होगा, ठीक है। तो चलिए ध्यान से देखिएगा और समझिएगा। चलिए, हाँ, तो यहाँ पर ध्यान दीजिए, आप लोगों का स्टार्ट होता है मारूजी सवालात से, यानी कि ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन से। जो सबसे पहला सवाल है वो ये है कि global warming कैसा मसला है। तो global warming जो है वो संगीन मसला है, सीरियस मसला है। देखिए यहाँ पर जवाब में भी दे दिया है ऑप्शन नंबर जीम, ठीक है, संगीन मसला है पूरी दुनिया के लिए जो global warming है वो बहुत ज़्यादा सीरियस मसला है, ठीक है। दूसरा सवाल देखिए, कार्बन डाइऑक्साइड गैस में कितना इजाफा हुआ है, तो वो हुआ है थर्टी वन परसेंट, इकतीस प्रतिशत जो है वो कार्बन डाइऑक्साइड गैस में बढ़ंती हुई है, ठीक है। आगे बढ़िए, सवाल नंबर तीन है कि ज़मीन का दर्जा हरारत पिछले सौ बरस में कितना बढ़ गया है। तो यहाँ पर देखिए जवाब में दिया है ऑप्शन नंबर दाल, zero point seven five degree centigrade, तो ये हो गया इसका आंसर। सवाल नंबर चार है कि बाल विज्ञान कांग्रेस दो हज़ार आठ ईस्वी में हिंदुस्तान के किस शहर में मुनाक़द हुआ था, ठीक है, तो वो हुआ था शहर दीमापुर में, ठीक है, यहाँ पर जवाब में भी दे दिया है। आगे बढ़िए, सवाल नंबर पाँच है कि क्योटो में global warming पर कॉन्फ्रेंस कब हुई थी, तो वो हुई थी दो हज़ार सात ईस्वी में, ठीक है, तो ये हो गया इसका आंसर। आगे बढ़िए, अब बात आती है मुख्तसर सवालात की, यानी कि लघु उत्तरीय प्रश्न की, जिसमें आप लोगों को चार पाँच सेंटेंस में लिखना होता है, ठीक है। तो इसमें जो सबसे पहला सवाल है वो ये है कि ज़मीन सभी जानदारों के लिए मुनासिब है या गैर मुनासिब। क्वेश्चन के कहने का मतलब ये है कि ज़मीन जो है, हम लोगों का पृथ्वी का जो ज़मीन, वो ज़मीन सभी जानदारों के लिए, सभी जीव जंतुओं के लिए सूटेबल है या, या फिर सूटेबल नहीं है, ठीक है। तो देखिए जवाब लिखा है, हम लोग जिस ज़मीन के बाशिंदे हैं उसे ज्योग्राफिया के ज़ुबान में सैयारा कहते हैं। हम लोग पृथ्वी के जिस ज़मीन पर रहते हैं उस ज़मीन को, उस पृथ्वी को क्या बोलते हैं, सैयारा कहते हैं, यानी कि प्लानेट कहते हैं, ठीक है। सैयारा का मतलब क्या होता है, प्लानेट। यह ज़मीन तमाम जानदारों के लिए बहुत मुनासिब है। इसके बरक्स निज़ाम शमसी के दूसरे सैयारों के आब व हवा जानदारों और पौधों के लिए मुनासिब नहीं है। या तो यह नहायत गर्म है या नहायत सर्द है, जबकि हमारी ज़मीन का दर्जा हरारत जानदारों और पेड़ पौधों के लिए नहायत मौज़ूँ और मुनासिब है। यही वजह है कि रोए ज़मीन पर इंसान और जानवरों के अलावा तरह तरह के पेड़ पौधे पाए जाते हैं।
देखिए यहाँ पर बोला जा रहा है कि जो ज़मीन है वो जितने भी जानदार है, जीव जंतु है, पेड़ पौधे हैं, उन सभी के लिए क्या है, मुनासिब है, सूटेबल है, ठीक है। लेकिन इसके अलावा अगर बात की जाए दूसरे प्लानट की, तो दूसरे प्लानट पर जीवन संभव नहीं है। वहाँ पर पेड़ पौधे जीव जंतुओं के लिए वहाँ पर का जो इन्वायरमेंट है वो क्या है, मुनासिब नहीं है, सूटेबल नहीं है। या जो दूसरा प्लानट है या तो वो बहुत ज़्यादा गर्म है या तो बहुत ज़्यादा ठंड है वहाँ पर, मतलब बहुत ज़्यादा सर्द है, ठीक है। एक हम लोगों का पृथ्वी एक ऐसा प्लानट है, एक ऐसा सैयारा है जहाँ पर जीवन संभव है और यहाँ का जो ज़मीन का यहाँ का ज़मीन का इन्वायरमेंट है वो सभी जीव जंतुओं और पेड़ पौधों के लिए क्या है, मुनासिब है, सूटेबल है, ठीक है। और इसीलिए पृथ्वी पर जीवन संभव है, ठीक है। आगे बढ़िए, दूसरा सवाल है कि global warming कैसा मसला है। तो global warming संगीन मसला है, अभी आप लोग ऑब्जेक्टिव में देखें, ठीक है, ऑब्जेक्टिव में दिया था ना कि global warming कैसा मसला है, तो संगीन। अब यहाँ पर ये मुख्तसर सवालात यानी कि किसमें पूछा है, मुख्तसर सवालात में, तो आप लोग को चार पाँच सेंटेंस में इसका जवाब देना होगा। तो देखिए जवाब लिखा है, गुज़श्ता दस सालों से आलमी सतह पर global warming का बार बार तज़किरा हो रहा है। यही वजह है कि आज साइंसदानों के सामने global warming आलमी तौर पर एक संगीन मसला और चैलेंज बन चुका है। दुनिया के तमाम साइंसदान इस मसले को हल करने के लिए मुत्तफ़िक़ रहे, ठीक है। यू एन ओ, अमेरिका और जर्मनी वगैरह में साइंसदानों के दरमियान इस मसला पर मुसलसल तबादला ख़यालात हुए और global warming से बचाव के लिए अहम इक़दामात किए जा रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पर बोला जा रहा है कि global warming जो है लगभग दस सालों से हम लोगों का जो पृथ्वी का लगभग दस सालों से ये जो global warming है वो क्या हो रहा है, पूरी दुनिया के लिए सीरियस मसला बन चुका है। ये global warming पूरी दुनिया में चर्चा के तौर पर चर्चा हो रही है इस global warming की, और यही वजह है कि आज जितने भी साइंस साइंसदान हैं यानी कि साइंटिस्ट हैं वो global warming जो है, global warming को लेकर बहुत ज़्यादा सीरियस है। और ये एक तरह से global warming क्या है, चैलेंज बन चुका है कि global warming को किसी तरह कम करना है, ठीक है। global warming किसे कहते हैं मैं आप लोगों को ऑलरेडी पढ़ा चुकी हूँ जब ये मैं चैप्टर पढ़ा रही थी, ठीक है। इसी चैनल के प्लेलिस्ट में है urdudrakhsha10 के प्लेलिस्ट से वो सेव, आप लोग जाएंगे और उसमें देखेंगे चैप्टर नंबर सिक्स होगा aalmi hiddat यानी कि global warming का, ठीक है। तो वहाँ पर आप लोग global warming को जाकर समझ सकते हैं, ठीक है। और ये जो global warming है ये दुनिया के लिए जितने भी दुनिया के जितने भी साइंटिस्ट हैं उनके लिए ये बहुत ज़्यादा सीरियस और चैलेंज बन चुका है। यूएनओ में जो अमेरिका और जर्मनी है उनके जो साइंटिस्ट हैं इस global warming के मसले पर बहुत सारे कदम उठा रहे हैं। इसके बचाव के लिए बहुत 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 अहम अहम कदम उठाया जा रहा है कि किसी तरह global warming को कम किया जा सके, ठीक है। आगे बढ़िए, सवाल नंबर तीन। सवाल नंबर तीन है कि global warming kya hai, ठीक है। अब यहाँ पर पूछ दिया है कि global warming किसे कहते हैं, तो यहाँ पर जवाब देखिए, गुज़श्ता लगभग नस-, नस्फ सदी से हमारी ज़मीन का दर्जा हरारत तेज़ी से बढ़ रही बढ़ रही है, और यहाँ पर रहा है भी दे दिया है, कोई दिक्कत नहीं है, बढ़ रही है। ज़मीन के इस दर्जा हरारत में जो औसत इजाफ़ा हो रहा है इसे माहिरीन माहौलियत ने tamaajate arji में तदरीजी इजाफ़ा यानी कि global warming के नाम से याद किया है। आज पूरी दुनिया में global warming एक संगीन मसला बन चुका है, जिससे सारी दुनिया में परेशानी है। अब यहाँ पर समझिए कि global warming किसे कहते हैं। पिछले कई सालों से जो हम लोगों का पृथ्वी का ज़मीन का जो टेम्परेचर है वो लगातार तेज़ी से बढ़ते चला आ रहा है, और यही जो पृथ्वी का ज़मीन का जो टेम्परेचर है वो जो लगातार बढ़ते चला आ रहा है उसी को जो है ना साइंटिस्टों ने क्या नाम दे दिया है, global warming. क्या नाम दे दिया है, global warming. जो पृथ्वी के ज़मीन का टेम्परेचर बढ़ता जा रहा है उसी को क्या नाम दे दिए गए साइंटिस्टों ने, global warming. ठीक है, और इसको ही बोला जाता है tamaajate arji, global warming को ही बोला जाता है, या फिर global warming को ही बोला जाता है aalmi hiddat. ठीक है, तो बात एक ही है। तो यहाँ पर समझ में आ गया कि global warming किसे कहते हैं, ज़मीन का दर्जा हरारत यानी कि टेम्परेचर लगातार बढ़ते जाना। ठीक है, जितना ही ज़्यादा बढ़ेगा समझिए उतना ही ज़्यादा global warming. ठीक है, आगे बढ़िए, सवाल नंबर चार है कि ग्रीन हाउस गैसों में कौन सी गैस है। ठीक है, तो यहाँ पर जवाब देखिए, जैसा कि हम जानते हैं कि वक्त के गुजरने के साथ ज़मीन का दर्जा हरारत धीरे धीरे बढ़ रहा है, जो global warming के सबसे बड़ी वजह है, और यह दर्जा हरारत का बढ़ना ग्रीन हाउस गैसों में गैसों की मकदार में इजाफे की वजह से है, जिसे साइंसदानों की इस्तिलाह में ग्रीन हाउस गैसों के असरात कहते हैं, यानी कि effect of green house gas. ठीक है, यहाँ पर होम लिख दिया है, हाउस होना चाहिए, ग्रीन हाउस गैस। ठीक है, एक तरफ दरख्तों के बेतहाशा कटने और दूसरी तरफ मोटर गाड़ियों और कल कारखानों में बेपनाह इजाफा की वजह से गैस की मकदार में इजाफा हो रहा है, जिसे ना, जिसे नाइट्रिक ऑक्साइड, मीथेन और कार्बन डाइऑक्साइड गैसों का इजाफा वगैरह। ठीक है, तो यहाँ पर जो ग्रीन हाउस गैस समझिए इसमें कौन कौन से हैं, जो हम लोग का पृथ्वी का टेम्परेचर बढ़ रहा है और उस टेम्परेचर बढ़ने में जो सबसे ज़्यादा जिम्मेदार है वो है ग्रीन हाउस गैस। जो भी हम लोग क्या करते हैं, देखिए यहाँ पर लिखा है जंगलों के बेतहाशा कटने और मोटर गाड़ियों कल कारखानों के बेपनाह बढ़ंती के वजह से जो गैस निकलती है, जैसे कि हम लोग पॉलीथीन वगैरह जितने भी कचरा जलाते हैं उन जिस जिससे उनसे जितने भी गैस निकलते हैं जो बहुत ज़्यादा ख़तरनाक है, जैसे कि नाइट्रिक, मीथेन, कार्बन डाइऑक्साइड, ये जितने भी गैस है ये बहुत ज़्यादा, ये क्या करते हैं, ये global warming को बढ़ाते हैं, पृथ्वी के टेम्परेचर को बढ़ाते हैं। ठीक है, और इन्हीं की गैसों, ये जो गैस है इन्हीं गैसों में सबसे ज़्यादा इजाफा हो रहा है, बढ़ंती हो रहा है, जिसके वजह से global warming बढ़ रहा है, और इन्हीं गैसों को क्या बोलते हैं, ग्रीन हाउस गैस बोलते हैं। ठीक है, आगे बढ़िए, सवाल नंबर पाँच है कि एक मिनट इसको यहाँ पर, हाँ, सवाल नंबर पाँच है, ज़मीन के दर्जा हरारत में कार्बन डाइऑक्साइड और मीथेन गैसों में कितना इजाफा हुआ है। तो ज़मीन के दर्जा हरारत में, क्वेश्चन के कहने का मतलब ये है कि जो ज़मीन का टेम्परेचर है उसमें कार्बन डाइऑक्साइड और मीथेन गैस में कितना बढ़ंती हुआ है, ये क्वेश्चन पूछ रहा है। तो देखिए जवाब लिखा है, गुज़श्ता सालों के मुकाबले में मीथेन गैस एक सौ उनचास परसेंट, देख रहे हैं one hundred forty nine percent, और कार्बन डाइऑक्साइड थर्टी वन परसेंट, ठीक है, थर्टी वन परसेंट ज़्यादा। आगे बढ़िए, याद रखिएगा मीथेन में एक सौ उनचास प्रतिशत और कार्बन डाइऑक्साइड में इकतीस प्रतिशत ज़्यादा पैदा होने लगे हैं, ठीक है। जो मीथेन गैस है वो एक सौ एक सौ उनचास, one hundred forty nine percent और carbon dioxide gas thirty one percent ज़्यादा पैदा होने लगे हैं, ठीक है। गाय भैंस के गोबर और धान के खेतों से मीथेन गैस ज़्यादा निकलते हैं। हमारे ज़मीन पर सूरज की जो किरणें आती है वह उन्हें ज़्यादा जज़्ब कर लेती है, जिसकी वजह से ज़मीन की गर्मी में इजाफ़ा होता है, बालफाज देकर इसका दर्जा हरारत बढ़ जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर बोला जा रहा है कि जो मीथेन गैस है और कार्बन डाइऑक्साइड गैस है, जितने भी गैस है इनमें जितना ही ज़्यादा इजाफ़ा होगा और ये जितना ही ज़्यादा बढ़ेंगे उतना ही ज़्यादा क्या करेंगे, ये सूरज की किरणें जो हमारे पृथ्वी पर आती है उन किरणों को ऑब्जर्व कर लेते हैं और फिर वापस लौटने नहीं देते हैं, ठीक है। और जब सूरज की किरणों को ये ऑब्जर्व कर लेते हैं, ठीक है, तो जिसके वजह से हम लोगों का जो पृथ्वी का टेम्परेचर है, ज़मीन का टेम्परेचर, वो बढ़ जाता है, ठीक है। और इसके वजह से हम जो हमारा global warming है वो भी बढ़ता है। इसी हरारत के रफ्ता रफ्ता बढ़ने से गुज़श्ता एक सदी में ज़मीन की दर्जा हरारत में zero point seven five degree Celsius zero point seven five percent का इजाफ़ा हुआ है, ठीक है। तो इसी तरह धीरे धीरे इन गैसों को में क्या हो जा रहा है, इजाफ़ा की वजह से, बढ़ंती की वजह से जो ज़मीन का टेम्परेचर है वो zero point seven five zero point seven five प्रतिशत क्या हो गया है, वो बढ़ गया है, ठीक है। अब आगे बढ़िए, दूसरा सवाल, दूसरा नहीं छठा सवाल, हाँ सवाल नंबर छः है, global warming से बचने के लिए तलबा को अबुल कलाम साहब ने कौन सा जादुई मंत्र बताया, ठीक है। तो जवाब देखिए, हिंदुस्तान के सूबा नागालैंड के दीमापुर शहर में बाल विज्ञान कांग्रेस मुनक़िद हुआ था, जिसमें साबिक़ सदर जमहूरिया या आलमी शोहरत याफ़्ता साइंसदां अबुल कलाम ने शिरकत किया था। उन्होंने तलबा को global warming से मुदाफ़त के लिए यह जादुई मंत्र बताया था कि 10 से 17 साल के उम्र वाले 20 लाख बच्चे सिर्फ पाँच पाँच दरख्त यानी कि पाँच पाँच पेड़ पौधे, ठीक है, लगा दे तो हम global warming जैसे मसला से अपने आप को महफूज रख पाएंगे, ठीक है। यही था उनका जादुई मंत्र। अब यहाँ से स्टार्ट होता है आप लोगों का तवील सवालात यानी कि दीर्घ उत्तरीय प्रश्न, जिसमें आप लोगों को लंबा लंबा आंसर लिखना होता है। इसमें देखिए जो सबसे पहला सवाल है वो ये है कि global warming से आप क्या समझते हैं। देखिए global warming क्या है, ये मुख्तसर सवालात में पूछा था, जिसमें आप लोगों को चार पाँच सेंटेंस में आंसर देना था, ठीक है। अब ये तवील सवालात यानी कि दीर्घ उत्तरीय प्रश्न में पूछा है कि global warming से आप क्या समझते हैं, क्या है global warming, तो इसमें अब आप लोगों को लंबा आंसर देना पड़ेगा, दस पंद्रह सेंटेंस में लिखना होगा। तो चलिए इसका जवाब देखिए। लिखा है, इल्म ज्योग्राफिया का एक अंग्रेज़ी इस्तिलाह है जिसे हम लोग global warming कहते हैं, ठीक है, जिसका उर्दू मानी अर्जी tamaajate arji, यहाँ पर अर्जी तमाजत होता है, या फिर इसको ऐसे भी बोल सकते हैं tamaajate arji या फिर अर्जी तमाजत, बात तो एक ही है, ठीक है। तो global warming को उर्दू में क्या कहते हैं, tamaajate arji. इस इस्तिलाह से मुराद ज़मीन की ऊपरी सतह की हरारत है। global warming का पस मंज़र यह है कि हम लोग जिस ज़मीन पर रहते हैं वह एक सैयारा है और यह ज़मीन तमाम किस्म के जानदारों के लिए नहायत मौज़ूँ है। इसके बरख़िलाफ़ निज़ाम शमसी के दूसरे सय्यारों जानदारों के लिए सय्यारे जानदारों के लिए मौज़ूँ और मुनासिब नहीं है। देखिए जो मैं आप लोगों को बात बताई वही चीज़ लिखा है कि ये जो है global warming, ये पृथ्वी के ज़मीन का जो टेम्परेचर है उसी का मतलब उसी को नाम दे दिया गया है global warming. और जो हम लोगों का पृथ्वी का इन्वायरमेंट है वो सभी जानदारों के लिए मुनासिब है, लेकिन अगर दूसरे सय्यारे की बात की जाए तो वहाँ पर जानदारों के लिए मौज़ूँ और मुनासिब नहीं है, सूटेबल नहीं है। यह सय्यारे या तो बहुत ही गर्म है या फिर बहुत ठंडे हैं। ठीक है, जो बात मैं आप लोगों को बता दी हूँ वही लिखा है इसमें। उनकी बेनस्बत हमारी ज़मीन का दर्जा हरारत नहायत मुतआदिल है। नतीजे ये है कि यहाँ तरह तरह के पेड़ पौधे और जानदार पाए जाते हैं, लेकिन गुज़श्ता चालीस सालों से हमारी ज़मीन का दर्जा हरारत तेज़ी से बढ़ रहा है। इसके औसतन इजाफ़ा को माहिरीन माहौलियत ने ज़मीन ज़मीनी हरारत में तदरीजी इजाफ़ा यानी global warming का नाम दिया है। ठीक है, जो हम लोगों का ज़मीन का टेम्परेचर बढ़ रहा है उसी को साइंटिस्टों ने क्या नाम दे दिया है, global warming. ठीक है, आगे बढ़िए। गुज़श्ता दस सालों से इस tamaajate arji का आलमी सतह पर ज़ोर व शोर से तज़किरा हो रहा है। नतीजा यह है कि आज यह global warming पूरी दुनिया के लिए एक संगीन मसला बन चुका है। इस आलमी मसला पर पूरी दुनिया के साइंसदां गौर व फ़िक्र हैं। अक़वाम मुत्तहिदा, जर्मनी, ये जो यू एन ओ है, जर्मनी, अमेरिका और दीगर मगरिबी ममालिक में साइंसदानों के साइंसदानों के मुबाहिसा का यह ख़ास मौजू बन चुका है। global warming से मुदाफ़ात और इस आलमी मसला के हल, एक मिनट, आलमी मसला के और ऊपर कर देने दीजिए, हाँ, आलमी मसला के हल के लिए मज़कूरा ममालिक में बड़े ममालिक में बड़े पैमाने पर इक़दामात किए जा रहे हैं। ठीक है, ये यू एन ओ तक ये मसला पहुंच चुका है global warming, और इसमें जर्मनी, अमेरिका और जितने भी मुल्क हैं वो इस ये global warming पर बहुत ही बड़ा बड़ा कदम उठा रहे हैं, किसी तरह इसको कम करने की कोशिश की जा रही है। ठीक है, अब आगे बढ़िए। सवाल नंबर दो है कि global warming के असबाब क्या हैं। ठीक है, तो अब चलिए इसको हम लोग समझते हैं। इसका जवाब देखिए दिया है यहाँ पर। ठीक है, हाँ, तो देखिए यहाँ पर जवाब भी लिखा है। देखिए क्या लिखा है जवाब में, हमारी ज़मीन का दर्जा हरारत दिनों दिन आखिर क्यों बढ़ता चला जा रहा है। दूसरे अल्फाज में हम कह सकते हैं कि यह global warming या अर्ज़ी तमाज़त आखिर कौन सी बला है, इसकी बुनियादी वजह क्या है। तो हकीकत यह है कि इस मुसीबत की वजह हम ज़मीन के बाशिंदे और इंसान ख़ुद हैं। इंसानी सरगर्मियों में फ़ितरी के साथ कुछ गैर फ़ितरी सरगर्मियाँ भी हैं, जिसे साइंसदानों की इस्तिलाह में ग्रीन हाउस गैस के असरात कहते हैं और अंग्रेज़ी में effect of green house gas कहते हैं। ठीक है, मशीनी तरक्की के नतीजे में गाड़ियों के ईजाद ईजादात और कल कारखानों में इजाफ़ा और ज़मीन पर पेड़ पौधों का और दरख्तों के बेतहाशा कटने की वजह से ग्रीन हाउस गैस की पैदाइश बहुत ग्रीन हाउस गैसों की पैदाइश में बहुत इजाफ़ा हो गया है। मसलन आंज़रा, कार्बन डाइऑक्साइड और नाइट्रिक ऑक्साइड और मीथेन गैसों में मीथेन गैस वगैरह में कार्बन डाइऑक्साइड पहले की बेनस्बत इकतीस परसेंट और मीथेन गैस एक सौ उनचास प्रतिशत ज़्यादा पैदा होने लगे हैं। मीथेन गैस की पैदाइश गाय, भैंस के गोबरों और धान के खेतों से ज़्यादा होती है और दिन के वक्त आफ़ताबी शुआएँ हमारी ज़मीन पर आती हैं, उसे ज़मीन बहुत उसे ज़मीन बहुत एक मिनट उसे ज़मीन जो है वो बहुत ज़्यादा जज़्ब कर लेती है, यानी कि ऑब्ज़र्व कर लेती है, जिसकी वजह से ज़मीन की सतह आब व हवा नहायत गर्म हो जाती है, बाल फाज देकर ज़मीन का दर्जा हरारत बढ़ जाता है। ठीक है, तो जब वो किरणों को ऑब्ज़र्व कर लेती है ज़मीन, जिसकी वजह से ज़मीन का टेम्परेचर बढ़ जाता है। साइंसदानों की राय में गुज़श्ता एक सदी में ज़मीन की हरारत तकरीबन ज़ीरो पॉइंट सात पाँच डिग्री सेंटीग्रेड बढ़ चु बढ़ गई है। अगर हरारत के बढ़ने की यही रफ्तार बाकी रही तो ऐन मुमकिन है कि रवा इक्कीसवीं सदी में एक डिग्री से दस डिग्री सेल्सियस तक इजाफ़ा हो जाएगा, जो ज़मीन के बाशिंदे के लिए नहायत तशवीशनाक बात है। ठीक है, अगर इसी तरह global warming बढ़ता रहा, ठीक है, अगर ज़मीन का जो टेम्परेचर है वो एक डिग्री से दस डिग्री सेल्सियस तक चला गया, ठीक है, तो मतलब बढ़ गया, तो ये हमारे लिए बहुत ज़्यादा खौफनाक बात होगी। ठीक है, आगे बढ़िए, तीसरा सवाल है global warming के तशवीश तशवीशनाक असरात क्या होंगे। ठीक है, तो यहाँ पर जवाब देखिए, global warming के तशवीशनाक असरात इंतहाई तौर पर ख़तरनाक हो सकती है, यानी कि global warming के बढ़ने के नतीजे में ज़मीन का दर्जा हरारत तेज़ी से बढ़ेगा और पहाड़ों से पर जमे बर्फ़ के बड़े बड़े टुकड़े तेज़ी से पिघलने लगेंगे, जिसके नतीजे में सतह समुंदर में तेज़ी से इजाफ़ा हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पर जो है जवाब में लिखा गया है कि जो global warming है अगर वो इसी तरह बढ़ता रहा, एक डिग्री से दस डिग्री सेल्सियस तक बढ़ गया, तो इसका नतीजा ये होगा कि जितने भी पहाड़ों पर जमे बर्फ़ है वो टेम्परेचर बढ़ने की वजह से क्या हो जाएंगे, पिघलने लगेंगे और इसका नतीजा ये होगा कि जो समुद्र है उनका स्तर क्या होगा, बढ़ने लगेगा। इस सिलसिले में माहिरीन माहौलियत की राय यह है कि सतह समुद्र के इजाफे के नतीजे में कई जज़ीरों के समुंदरों में डूब जाने का ख़तरा है। मसलन पड़ोसी मुल्क बांग्लादेश का कुछ इलाका हमारे मुल्क के बाद साहिली इलाके और मालदीव जज़ीरों के डूब जाने का भी ख़तरा है। ठीक है, जो भी समुद्र के किनारे देश हैं, मुल्क हैं, वो क्या हो जाएंगे, उनको डूबने का खतरा है। इस अर्जी तमाज़त के सिलसिले में ज़मीन की आब व हवा में बहुत तेज़ी से तब्दीली आ रही है। मसलन वक्त पर बारिश ना होने, बेमौसम बारिश का होना, बाज़ सर्द ममालिक में भी पौधे कम होते जा रहे हैं। इसके बरअक्स तरह तरह के ख़तरनाक जरासीम और वायरस जैसे वायरस तेज़ी से पैदा हो रहे हैं, पैदा होते जा रहे हैं, जो जो मुहलिक किस्म की, ठीक है, आगे एक मिनट, ये हाँ, बीमारी को जन्म दे रही है। कहीं खुश्क साली की कसरत है तो कहीं बेवक्त तूफ़ान और सैलाब आ रहे हैं। यही वजह है कि आज global warming आलमी पैमाने पर एक संगीन मसला बन चुका है। ठीक है, तो ये हो गया इसका आंसर। आगे बढ़िए, यहाँ से बहुत लंबा आंसर है, ये देखिए एक मिनट, हाँ।
आज हर मुल्क की यह इज्तिमाई ज़िम्मेदारी है कि अपने अपने वसाइल के सतह पर इस ख़तरनाक कुदरती अज़ाब से हिफाजत की तराकीब पर गौर करें और अपने तौर पर इक़दामात करें। हमें इस ख़तरनाक मसला के हल के लिए जिनकी एक मिनट यहाँ पर दिखाई नहीं था, हाँ, जंगी जंगी पैमाने पर गौर व फ़िक्र करना होगा। इस सिलसिले में हमारे मुल्क के हर शहरी का अनफरादी फ़रीज़ा भी है कि जहाँ तक हो सके इस कुदरती आफ़त से मुदाफ़अत की तरकीब करे और हुकूमती तरफ से जो हिदायत जारी किए जाएँ उस पर फौरी फौरी अमल किया जाए, फ़ौरन होना चाहिए, फ़ौरन अमल किया जाए। ठीक है, थोड़ा उर्दू प्रिंट क्या हो जाता है, गलत भी हो जाता है कभी कभी। चलिए सवाल नंबर चार है कि global warming से बचने के लिए क्या क्या इक़दामात उठाए जा सकते हैं, यानी कि global warming से बचने के लिए कौन कौन से कदम उठाए जा सकते हैं। तो जवाब देखिए, global warming से बचने के लिए हमें इनफरादी और इज्तिमाई दोनों सतह पर मुसलसल कोशिश करने की ज़रूरत है। दुनिया के तमाम तरक्की याफ्ता ममालिक जैसे अमेरिका, फ्रांस, इंग्लैंड, जर्मनी, रूस, चीन, जापान वगैरह को मिलकर ग्रीन हाउस गैसों की मकदार को कम करने की ज़रूरत है। जंगलों के कटने से, यहाँ पर देखिए एक मिनट, हाँ तहफ़्फ़ुज़, चलिए जंगलों के कटने से तहफ़्फ़ुज़ के लिए जंगी सतह पर आलमी कानून बनाने की ज़रूरत है और नए पेड़ पौधे लगाने के लिए तहरीक चलाई जाए। जो पेड़ पौधों और दरख्त पहले से मौजूद है उन्हें ज़्यादा से ज़्यादा फलने फूलने का मौका दिया जाए। जिन कार जिन गाड़ियों से गैस खारिज होती है उन गाड़ियों को नहीं चलाया जाए। कोयला और लकड़ियों को जलाने की रिवायत रफ्ता रफ्ता ख़त्म की जाए और इमली इल्मी और ज़िंदगी में फ़ितरत की साथ हम आहंगी पैदा करने की कोशिश की जाए। इस संगीन आलमी मसला को हल के लिए क्योटो में 2007 ईस्वी में एक साइंसी कॉन्फ्रेंस मुनअक़िद किया गया और काफ़ी बहस व मुबाहिसा के बाद, ठीक है, मुबाहिसा के बाद एक चार्ट तैयार किया गया था जिस पर मुख्तलिफ़ ममालिक के नुमाइंदा साइंसदानों ने दस्तख़त किए और इज्तिमाई तौर पर यह हल्फ लिखा हल्फ लिया गया कि global warming से बचने के लिए हर मुल्क इस चार्ट की हिदायत पर मनवान अमल करेगा। ठीक है, बहुत से ममालिक में दाखिली सतह पर भी इस अर्ज़ी तमाज़त को कम करने की कोशिशें जारी हैं। अमेरिका के साबिक़ नायब जो सदर अलगोर हैं, एलगोरे ने एलगोरे ने पूरे मुल्क के गांव-गांव में घूम घूम कर global warming से बचने के मौजू पर तक तकरीरें की और इश्तहारात तकसीम किए, जिसमें global warming के ख़तरात से आगाही और उससे बचने के तराकीब भी दर्ज थे। आगे बढ़िए। फिर फिर नागालैंड के शहर दीमापुर में दिसंबर 2008 ईस्वी में बाल विज्ञान कांग्रेस का पाँच रोज़ का कॉन्फ्रेंस इनक़ाद किया गया, जिसमें आलमी साइंसदान हिंदुस्तान के मिज़ाइल मैन और साबिक़ सदर जमहूरिया हिंद A P J Abdul Kalam ने मेहमान ख़ुसूसी की हैसियत से शिरकत की। इस कॉन्फ्रेंस की ख़ुसूसी तौर पर दो मौज़ूआत थे, एक आलूदगी यानी कि पॉल्यूशन, दूसरे अर्ज़ी तमाज़त यानी कि global warming. इस कॉन्फ्रेंस में मुल्क के तमाम ख़ित्तों की तकरीबन छः सौ तलबा की शिरकत का मौका दिया गया और और एक सौ पैंसठ असातिज़ा ने असातिज़ा हाँ असातिज़ा ने भी इस कॉन्फ्रेंस में हिस्सा लिया, जिसमें मेहमान ख़ुसूसी अब्दुल अब्दुल कलाम ने global warming जैसे संगीन मसला पर बोलते हुए इस मसला के हल का एक नुस्ख़ा की नुस्ख़ा कीमियाया बताया। एक मिनट, नुस्ख़ा बताया, यहाँ पर गलत हो गया है, गलत प्रिंट हो गया है। दस दस से सत्रह साल तक की उम्र से बीस, एक मिनट, दस से सत्रह साल तक की उम्र से बीस, आगे मैं पढ़ देती हूँ, बीस लाख बच्चे, हाँ बीस लाख बच्चे अगर सिर्फ पाँच पाँच दरख्त ही लगा दें तो global warming का यह संगीन मसला बहुत हद तक कम हो सकता है। ठीक है, तो ये हो गया आप लोगों का आंसर। सवाल नंबर पाँच है कि इस सबक में जिन अल्फाजों में साबक़े हैं उन्हें चुनकर जुमले बनाइए। ठीक है, तो ये आप लोगों को काम करना था, लेकिन फिर भी यहाँ पर जवाब दे दिया गया है, तो देख लीजिए इसको भी, जितने भी साबक़े हैं। ठीक है, क्या पूछ रहे हैं, हाँ साबक़े, तो देखिए यहाँ पर लिखा है आंजरा, पानी की भाप को जोग्राफिया की ज़ुबान में आंजरा कहते हैं। ठीक है, आजरा। बरअक्स फितरी निज़ाम के बरअक्स इल्म करना, सॉरी अमल करना ख़तरनाक है। ठीक है, बेतहाशा है, ज़मीन के जंगल बेतहाशा कट कटते जा रहे हैं। जितने भी साबके हैं इसको सेंटेंस में यूज़ कर दिया गया है। ठीक है, ख़तरनाक, अर्जी तमाज़ते एक ख़तरनाक मसला है। शजरकारी, हमारे हमें global warming से बचने के लिए शजरकारी करना चाहिए। ठीक है, शजरकारी मतलब प्लांट लगाना चाहिए, पेड़ पौधे लगाना चाहिए। ठीक है, शहर शोहरत याफ्ता अबुल कलाम आलमी सतह के शोहरत याफ्ता साइंसदान हैं। ठीक है, शोहरत याफ्ता मतलब फेमस। अबुल कलाम, ए पी जे अब्दुल कलाम है वो वर्ल्ड क्या बोला जाता है, वर्ल्ड क्लास पर क्या है, फेमस साइंटिस्ट हैं। ठीक है, आलमगीर, अर्ज़ी तमाज़त एक आलमगीर मसला है। ठीक है, फ़िक्रमंद, हमें अपने मुस्तकबिल के लिए फ़िक्रमंद होना चाहिए। ठीक है, और कारखाना है, अब पटना में कई कारखाने हैं। वो ये मोटर गाड़ियाँ हैं, मोटर गाड़ी आराम आरामदा सवारी है। ठीक है, तो ये जितने भी लफ्ज़ थे, साबक़े थे, इनको क्या करना था, लफ्ज़ों में, सेंटेंस में, जुमलों में बना देना था। यहाँ पर देखिए जुमलों में, तो ये हो गया आप लोगों का आंसर।
तो ये था आप लोगों का चैप्टर नंबर सिक्स का ऑल क्वेश्चन आंसर, जिसको आप लोग एक एक कर कर देख लिए और समझ भी लिए। कोई भी कंफ्यूजन हो आप हमें कमेंट कर कर पूछ सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर तो बनता है, वीडियोस को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए अपने पड़ोसियों के पास, अपने दोस्तों के पास। और हाँ, अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा ताकि जो भी मैं वीडियो अपलोड करूँ आप तक सबसे पहले पहुँचे। तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।